कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब अपने अपने स्थानों पर कुशल मंगल हो गए। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज पिछली वीडियो में मैंने आपको जो है pant की जो है कटिंग कैसे की थी चौदह साल के बच्चे की वो बताई थी। अब उसमें पॉकेट किस तरह से लगानी है हमने वो बताने जा रही हूँ। सबसे पहले हमने इसमें मेज़रमेंट जो है मैंने ग्यारह इंच जो है लेंथ लंबाई में ले ली है और इसमें जो है चौड़ाई में छः इंच ली हुई है। अभी मैंने ये डबल फोर लहर में कपड़ा लिया हुआ है और यहाँ से जो मैं इसमें तीन इंच का यहाँ से इस तरह से मार्क लगाऊँगी और तीन इंच का ही यहाँ से इस तरह से देखिए, इस तरह से दोनों साइड से मार्क लगा लूँगी। और यहाँ पर ये जो ये वाला कोना है, यहाँ से जो मैं इसमें दो इंच की शेप में इस तरह से गोलाई की शेप डालूँगी। यहाँ से दो इंच लिया हुआ है मैंने और इस तरह से मैं इसमें यहाँ से इसमें पॉकेट की शेप का, ये देखिए, इस तरह से शेप डाल दूँगी और चारों तरफ़ से इसे बिल्कुल एक बराबर कर दूँगी। अब मैंने यहाँ पर जो है ये दोनों पॉकेटों की स्टिच कटिंग की है तो यहाँ से जो इसे जो यहाँ से काट दूँगी। ये हमारी दो पॉकेटें बन चुकी है, ये देखिए, इस तरह से। मैंने रंगीन कपड़ा लिया हुआ है, आप चाहे तो प्लेन कपड़ा भी ले सकते हैं, इस तरह से। ताकि अंदर को हमारा वाइट ही दिखे। अब हमने जो है पॉकेटों को किस तरह से स्टिच करना है, ये देखिए इस तरह से, इस तरह से हमारी पॉकेटें लगेगी। तो सबसे पहले हमने इनकी दोनों साइड जो है यहाँ पर जो है जो pant का कपड़ा है इस तरह से इसमें सिलाई मार के दोनों साइड से ऐसे स्टिच करना है, इस तरह से इनमें दोनों में सिलाई डाल देनी है। मैंने यहाँ से चारों तरफ़ से इसमें सिलाई डाल दी है, आप देख सकते हैं। अब हमने किस तरह से इसे स्टिच करना है, इस तरह से पलटी मारकर, ये देखिए इसे, इसमें सबसे पहले यहाँ से इसमें एक सिलाई डालनी है, यहाँ से इसमें यहाँ से हमने एक सिलाई डाल दी और अब हमने इसमें इस तरह से पलटी मारनी है। सिलाई को और पक्का करना है, इसमें एक और ऊपर से सिलाई डालनी है। वीडियो को ज़रा ध्यान से देखिएगा क्योंकि हमारी पॉकेट जो उल्टी सीधी नहीं लगनी चाहिए। हमने एक ही साइड कपड़ा लगाया हुआ है, दूसरी साइड नहीं लगाया हुआ है। अगर ये दिख गया तो बहुत बड़ा और लगेगा। तो ये देखिए ये हमारे फ्रंट के पार्ट है दोनों, ये एक ए वाला है और एक ये है, ये देखिए ये दोनों फ्रंट के पार्ट हैं। अब इसमें उल्टे सीधे का भी ध्यान रखना है। ये मेरी उल्टी साइड है और ये देखिए ये मेरी सीधी राइट साइड है। तो इसमें हमने किस तरह से, देखिए मैंने पॉकेट को उल्टा कर दिया है सबसे पहले।
और जो ये वाला ये वाला हिस्सा है, ये हमारा जो है बैक साइड में नीचे की तरफ़ लगेगा। तो हमने किस तरह से पॉकेट लगानी है, ये देखिए हमारी पॉकेट उल्टी है, ध्यान से देखिएगा। और यहाँ से जो हमने सबसे पहले तो आप, आपने इसमें ये देखिए इसमें ऐसे तो मार्क लगा हुआ है उल्टी साइड में। यहाँ से जो है जितनी बड़ी पॉकेट बनानी है, छः, साढ़े छः, सात, जितनी भी आपको चाहिए। मुझे जो तैयार जो है छः इंच चाहिए तो मैंने ये देखिए यहाँ पर साढ़े छः इंच पर जो इस तरह से मार्क लगा दिया। अब हमारी पॉकेट यहाँ से ये देखिए ऊपर भी हमने एक आधा इंच का जो है ये देखिए यहाँ से जो है आधा से थोड़ा ज़्यादा इंच पर इस तरह से यहाँ पर इस तरह से मार्क बना देना है, यानी कि इस तरह से हमारी पॉकेट लगेगी। कपड़े को ऊपर तक लेना है जहाँ तक ये देखिए यहाँ इसमें, और यहाँ से इस तरह से उल्टी साइड से जो है इसमें ये देखिए ये उल्टी साइड है, इसमें जो है हमने यहाँ पर ये देखिए इस तरह से मार्क लगाकर इस तरह से इसमें सी के शेप में सिलाई डाल देनी है। इस तरह से आप देख सकते हैं जो पहली पॉकेट लगाई है हमने उल्टी करके लगाई हुई है, और ये देखिए ऊपर से हमने पॉकेट को नीचे रखा हुआ है और कप जो हमारा फ्रंट है उसको ऊपर रखा हुआ है। अब हम दूसरी पॉकेट किस तरह से स्टिच करेंगे, दूसरी साइड भी हमने ये देखिए उल्टी साइड मार्क लगाया हुआ है, उल्टे सीधे का ध्यान रखना है। पॉकेट को फिर हमने इसी तरह से पलटी मार के उल्टा करना है, और ये देखिए इसमें मार्क लगाया हुआ है मैंने, सेम इसी तरह से पॉकेट लगानी है। तो किस तरह से ये देखिए ध्यान से देखिएगा, ये वाली साइड जो है जहाँ पर हमने कपड़ा लगाया वो नहीं ली हुई है। ये देखिए अब ये वाली पॉकेट है ये हमने ऊपर से लगानी, ये देखिए यहाँ से आप चाहे तो इसमें इस तरह से जब हमने ये देखिए सीधी रखी है पॉकेट को तो इस तरह से लगाएँगे, नहीं आएगी, उल्टी करके ही हमने लगाना है इसे इस तरह से। ये देखिए दोनों को उल्टा किया हुआ है और यहाँ से बिल्कुल बराबर रखना है, और जो मैंने इसमें मार्क लगाया हुआ है बिल्कुल इसके ऊपर से इस तरह से सिलाई डालनी है। आप देख सकते हैं हमने इसमें जो है ये देखिए इसे स्टिच कर दिया है। अब हमने इसमें जो है कट्स डालने हैं दोनों साइड से, ये देखिए ध्यान से देखिएगा क्योंकि pant जो सबसे टफ होती है स्टिच करनी, कटिंग तो हर कोई कर लेता है लेकिन स्टिचिंग बहुत टफ है। यहाँ पर भी हमने इसमें कट डालना है। इस तरह से कट्स डालने के बाद इसमें इस तरह से पलटी मारनी है और इसे इस तरह से बिल्कुल एक बराबर सीधा करना है और इसमें सी के शेप में इस तरह से इसमें सिलाई डालनी है। आप देख सकते हैं इस तरह की इसमें हमने सिलाई डाल दी है। और इसमें ये भी, इसमें प्लस पॉइंट ये भी होता है कि हमने इसमें पहले आसन कोई भी स्टिच नहीं किया होता है थाई। इसमें सबसे पहले ये देखिए हमने पॉकेट ही स्टिच की, इसमें वाइट कलर हमारा अंदर को आ गया और ये वाला भी। अब हमने इसमें क्या करना है, अब हमने इसमें जो बैक का पार्ट है उसे स्टिच करना है। ये देखिए ये हमारा बैक का पार्ट है, उल्टे सीधे का ध्यान रखना है, ये हमारी उल्टी साइड है और ये सीधी साइड है। तो इस तरह से हमने इसके ऊपर ये देखिए इन तीनों को बिल्कुल एक बराबर लेना है और इसे इस तरह से पूरे को जो है स्टिच करना है। इस तरह से हमने यहाँ से सिलाई डाल दी है और हमें इसमें विशेष ध्यान पॉकेट में क्या रखना होता है, ये देखिए जो यहाँ पर हमारी ये, ये वाली पॉकेट जहाँ से स्टिच हुई है, ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर हमने जो है दो तीन सिलाई है, जितनी सिलाई डाल सकते हैं यहाँ पर भी डालनी है। उसी तरह से यहाँ पर भी अगर हम पहले ही यहाँ पर जो चार पांच सिलाई डाल दें तो हमारी जो ये देखिए जो जेब है बिल्कुल भी नहीं फटेगी। और आप देख सकते हैं इसमें हमने जो कपड़ा लगाया है ये कपड़ा हमारा ये देखिए नीचे की तरफ आया, जिससे जो हमारी पॉकेट का बिल्कुल भी पता नहीं लगा। अब हम इसके ऊपर से जो है एक और सिलाई डालेंगे यहाँ से, ये देखिए यहाँ से और ये देखिए यहाँ से पहले इसको यहाँ से मोड़ना है इसे, ये सब कपड़े एक तरफ स्टिच करना है, इसके ऊपर से इसमें सिलाई डालनी है। हमने दोनों साइड से जो है लेफ्ट राइट साइड जो पॉकेट लगा दी है। अब हमने जो ये हमारी, अब हमने बैक की पॉकेट लगानी है तो किस तरह से लगानी है, हमें एक विशेष ध्यान यह भी रखना होता है, जो बैक की पॉकेट है हमेशा राइट साइड लगती है, कहीं हम लेफ्ट साइड में लगा देंगे तो वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। हमने ये देखिए इसके राइट साइड लगानी है तो किस तरह से लगानी है, इसमें इस तरह से इसे इसके मिड पॉइंट में जहाँ पर भी ये मिड पॉइंट आता है वहाँ से हमने इसमें आधा इंच की, ये देखिए पूरे आधा इंच की प्लेट्स डाल दी है। और नीचे को कितनी, नीचे को कितनी लंबाई में डाली हुई है, साढ़े तीन इंच में। यहाँ से हमने आधा इंच लिया इस तरह से और यहाँ पर अच्छे से इसमें मार्क लगा दिया। और जहाँ पर हमारा साढ़े तीन इंच आ गया वहाँ पर भी हमने अच्छे से इस तरह से मार्क लगा दिया। और अब हमने इस तरह से किस किस तरह से इसमें प्लेट्स डालनी है, ये देखिए जहाँ पर हमारा साढ़े तीन आ गया वहाँ से बिल्कुल सीधे से इस तरह से इसमें इस तरह से मार्क लगाकर इसके ऊपर से हमने इसमें सिलाई डालनी है। और इसमें मैंने सिलाई डाल दी है, यहाँ पर जो डबल सिलाई डाल दी है ताकि हमारी प्लेट्स बिल्कुल पक्की बैठे। अब हम इसके हमने अब मिड पॉइंट में जो है पॉकेट लगानी है।
इस तरह से मैंने इसमें सिलाई डाल दी। अब मैंने इसमें एक हल्का सा होल डालना है यहाँ से, और इसमें पूरे में कट डाल देने हैं। इस तरह से कट लगाने के बाद हमें इसको जो है कपड़े को इसके होल के अंदर कर देना है इस तरह से।
इस तरह से। और अब हमने यहाँ से जो है एक पाइपिंग निकालनी है, जैसे सूट में निकालते हैं, इस तरह से। और इसके ऊपर से यहाँ से इसमें सिलाई डालनी है। तू सारा आधार कार्ड तो तू सा रहो था माजी। ये देखिए हमने इसमें इस तरह से दोनों तरफ से सिलाई डाल दी। और अब हम यहाँ से इसमें ये जो यहाँ पर है, यहाँ से इसे पॉकेट को इस तरह से सीधा करेंगे यहाँ से, और इसके ऊपर से चारों तरफ से हम यहाँ से भी सिलाई डालेंगे। और जहाँ पर हमारी पॉकेट है तो वहाँ पर भी हमने ये देखिए बैक में भी कपड़ा लगाया हुआ ताकि दिखे नहीं। इस तरह से पहले चारों तरफ से हम इसमें सिलाई ऐड करेंगे। इस तरह से हमने साइड पॉकेट भी लगा दी और बैक पॉकेट भी लगा दी। नेक्स्ट अब, अब यहाँ तक कि अभी तक, अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसमें बेल्ट लगाना सिखाऊंगी, किस तरह से हम बेल्ट और लुप्पी लगाएंगे। Thank you.